नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी, आप देख रहे हैं NMF News. England से भारतीय क्रिकेट टीम के लिए एक बड़ी खबर है कि भारतीय क्रिकेट टीम ने पहले दो टेस्ट मैच हारने के बाद तीसरा टेस्ट मैच इंग्लैंड को 203 रनों से हरा दिया है। मेरे साथ इसी विषय में बात करने के लिए क्रिकेट एक्सपर्ट मयंक शर्मा जी हैं। मयंक जी, पहले दो टेस्ट मैच हारने के बाद तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम ने जिस तरह से वापसी की है, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ये बहुत ही शानदार वापसी है टीम इंडिया के लिए। कहाँ तो मैच में टीम इंडिया सीरीज में दो जीरो से पिछड़ रही थी और उसके बाद इतनी शानदार कमबैक किया है और उसमें Virat Kohli ने फिर रन बनाए हैं। और सबसे अच्छी इस जीत इस मैच में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रही है अभिषेक, कि Virat Kohli का साथ दिया है बल्लेबाजों ने, जो कि पिछले हम टेस्ट मैच में देख रहे थे कि एक अच्छी पार्टनरशिप नहीं हो रही थी और यहाँ पर एक गुड टॉस टू लूज हुआ है भारतीय टीम के लिए कि टॉस हारे और पहले बैटिंग करने का मौका मिला। उसके बाद ओपनिंग भी अच्छी साझेदारी गई है और उसके बाद हर जो खिलाड़ी है सबने कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट किया है यहाँ, चाहे पुजारा हो, अजिंक्य rahane हो, एक ऑलराउंड परफॉर्मेंस टीम इंडिया की नजर आई है इस मैच में, जो कि जीत के लिए काफ़ी थी आज।
ऑलराउंडर की बात करिए आपने, Bumrah ने अच्छी बात करी, Pandya ने अच्छी बॉलिंग की, तो Pandya के जो जिस तरह से प्रदर्शन रहा है इस टेस्ट मैच में, उसके बारे में क्या बोलेंगे?
देखिए, Pandya को तो मुझे लग रहा है कि एक एक रहस्यमय चीज़ बन के रह गए इंग्लैंड के बल्लेबाजों के लिए, उनको समझ ही नहीं आया कैसे खेलना है। छह ओवर में पांच विकेट चटका दिए और एक स्पेल में।
पहले टेस्ट में, पहले दो टेस्ट मैच में उनकी काफ़ी आलोचना भी हुई थी, जिस तरह से उनकी बैटिंग और बॉलिंग रही थी।
बिल्कुल, देखिए कप्तान का सपोर्ट मिलता है, कप्तान का बहुत विश्वास कप्तान ने जताया था उसके ऊपर, अगर हम बात करें hardik Pandya के ऊपर, और उस पर खरे उतरे हैं इस टेस्ट मैच में।
Pandya
इन्होंने दिखाया कि प्रतिभा की कमी नहीं है इनके अंदर, थोड़ा सा मौका और मिलना चाहिए, कॉन्फिडेंस और चाहिए। साउथ अफ्रीका में भी प्रूव कर चुके हैं रन बनाकर, बड़ी अच्छी बल्लेबाजी करी थी वहाँ। और यहाँ पर जिस तरह से उन्होंने जो पाँच विकेट लिए हैं ना, ये छः ओवर में पाँच विकेट का एक स्पेल में पाँच विकेट निकालना, ये टर्निंग पॉइंट रहा है इस मैच का। यानी कि अगर वहां पर ये तेजी से अगर विकेट ना निकालते तो शायद इंग्लैंड का स्कोर भारतीय स्कोर के आसपास पहुंच जाता। तो ये एक टर्निंग पॉइंट था इस मैच में।
तीसरे मैच में कुछ बदलाव हुए थे, ऋषभ पंत का वापसी आने को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, ऋषभ पंत एक युवा खिलाड़ी हैं और मेरे को लगता है कि कप्तान Virat Kohli ने इनको लेकर बहुत सही फैसला लिया है। हमें आगे की ओर सोचना चाहिए। ऋषभ पंत ने बल्लेबाजी भी कुछ अच्छे शॉट खेले हैं और दिखाया है कि उन पे क्षमता है इंग्लैंड की। देखिए, कोई खिलाड़ी पहला यंग सिर्फ पहला टेस्ट मैच इंग्लैंड की धरती पर खेल रहा है, विदेशी सरजमी पर, उस पर प्रेशर होगा और उस प्रेशर ने कितना बेहतरीन प्रदर्शन किया है उसने। इतने अच्छे अच्छे उसने कैच लपके हैं, सातवां अभी इसमें सेकंड इनिंग में मिला के हो गया था। तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है ऋषभ पंत की और मेरा मानना है कि उनको आगे मौका मिलना चाहिए क्योंकि भविष्य वही है टीम इंडिया का।
जिस तरह से इंग्लैंड की पहली पारी में इंडिया की टीम ने बॉलिंग की, 191 पे उनको ऑल टीम आउट कर दिया, तो जिस तरह से चेंज हो रहा है बॉलिंग में, उसको आप किस तरह से नज़रिए से देख रहे हैं?
देखिए, बहुत अच्छा ये टीम इंडिया ने यहाँ परफॉर्मेंस दी है। देखिए, एक बात आप नोटिस कर लिए, आखिर इंग्लैंड की सरजमी पर अगर आपको मैच जीतना है तो वहाँ आपको पहले बैटिंग करके रन बनाने होते हैं और टीम इंडिया के खिलाड़ियों ने ये काम किया है। पिछले कुछ टेस्ट मैच में हम देखें, दोनों टेस्ट में हमारी बल्लेबाजी क्लिक नहीं कर रही थी, यहाँ हमारी बल्लेबाजी क्लिक करी, हमने 300 प्लस रन किए और ये इस बात का संकेत दे रहा था कि अगर भारतीय गेंदबाज जो कि फॉर्म में चल रहे हैं इस सीरीज में, वो अगर अच्छी गेंदबाजी करेंगे तो भारतीय टीम ये मैच जीत सकती है। जब पहली पारी में टीम इंडिया ने थ्री प्लस किए तो मुझे कहीं ना कहीं लगा था टीम इंडिया यहाँ कम से कम सौ रन की लीड जरूर लेगी।
ओपनिंग पे काफ़ी सवाल खड़े हो रहे हैं, पहले मैच में भी, दूसरे टेस्ट मैच में इसी तरह से काफ़ी बदलाव ओपनिंग में मतलब लगातार होते रहे हैं। तो आपको क्या लगता है जिस तरह से अब राहुल और dhawan टीम में, dhawan ने काफ़ी अच्छी इनिंग खेली, तो क्या अब इसी ओपनिंग से टीम से आगे जाएगी टीम इंडिया बाकी दो टेस्ट मैच में भी?
देखिए, मेरा मानना है कि अगर ओपनिंग स्लॉट की बात करें, शिखर dhawan बहुत अच्छे प्लेयर हैं और वो उनको पसंद है अटैकिंग क्रिकेट खेलना, तो एक ऐसा बल्लेबाज हमारे पास चाहिए। और लेकिन मेरी दूसरी ओपनिंग की पहली पसंद मुरली विजय रहेगी, जो कि बहुत अच्छे क्लासिकल टेक्निकल प्लेयर हैं। उनको अगर मौका मिले तो ये जोड़ी ज़्यादा बेहतर साबित होगी, क्योंकि के राहुल फेल रहे हैं, लेकिन आप अभी एक लंबी सीरीज थी, मुझे लगता था कि उसको भी मौका देना चाहिए था।
लेकिन मुरली विजय फेल रहे हैं।
के राहुल के अंदर कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रहा है, एक सेंचुरी मारी थी वनडे में, लेकिन उसके बावजूद वो कुछ ही फॉर्म में नजर नहीं आ रहे हैं के राहुल। आपने देखा होगा वनडे सीरीज में भी लास्ट में।
रोहित शर्मा का अभी पीछे बयान आया था कि अगर टीम मैनेजमेंट चाहे तो मैं भी ओपनिंग कर सकता हूं, तो क्या इस जगह रोहित शर्मा कहीं ना कहीं फिट बैठते हैं?
देखिए, रोहित शर्मा अगर एज ए ओपनर देखते हैं तो मेरे ख्याल में ओपनर इंग्लैंड की सरजमी पर फर्क पड़ता है कि कंडीशंस कैसी हैं। अगर यही एशिया में है तो यहाँ तो कोई भी बल्लेबाज रन बनाएगा, लेकिन अगर इंग्लैंड की कंडीशन में खेलना है वहाँ बॉल को पुराना करना पड़ता है ओपनर को। कम से कम पिच पर आपको 10-15 ओवर खेलेंगे तब जाके ये बॉल पुरानी होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये क्षमता एक विशेष टेक्निकल प्लेयर चाहिए इसके लिए, तो मुझे लगता है कि उसके लिए मुरली विजय और ये ज़्यादा बेस्ट नज़र आ रहे हैं।
इस जीत के साथ आने वाले दो टेस्ट मैचों के लिए टीम इंडिया किस तरह से जाना चाहेगी?
देखिए, इस जीत के साथ भारतीय टीम के अंदर बहुत एक बदली हुई टीम नजर आएगी, बहुत कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अगला टेस्ट मैच साउथहैम्पटन में है, उसके बाद ओवल में है, तो भारतीय टीम के लिए अच्छा मौका है, इसी पकड़ इसी मजबूती के साथ आगे बढ़ें और अगला टेस्ट मैच भी जीतें, जिससे कि सीरीज बहुत रोमांचक हो जाएगी फिर ये।
जी बिल्कुल, अगला टेस्ट मैच साउथहैम्पटन में है। आने वाले टेस्ट दो टेस्ट मैच बचे हैं, तो देखना होगा कि आने वाले दो टेस्ट मैच जीतकर क्या भारतीय टीम इस सीरीज पर अपना कब्जा जमा पाएगी।